Hi, this is Giriraj Prasad, एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ। ये question CBSE board sample question paper 2023-24 में आया हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर करें, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे और हम आपके लिए इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो बनाते रहें। चलो देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन है हमारा, देखो ASSERTION रीजन वाला क्वेश्चन है तो पता है हमको ये चार ऑप्शन होते हैं, ठीक है। चलो क्वेश्चन देखते हैं। Let f x be a polynomial function of degree six, है ना, degree सिक्स का एक polynomial फंक्शन है f(x। उसका डिफ्रेंशिएशन हमको दे रखा है d by d x of f x, ये दे रखा है हमको। Then f x has minimum at x equal to one, ये पहले पता करना है हमको, ठीक है। तो f(x का डिफ्रेंशिएशन हमको पहले से ही दे रखा है, तो हम क्रिटिकल पॉइंट आसान, आसानी से निकाल सकते हैं, है ना। इसको मैं y मान लेता हूँ थोड़ी देर के लिए। तो d y by d x हमको गिवन है, तो d y by d x zero के इक्वल रख के हम क्रिटिकल पॉइंट निकाल सकते हैं। तो d y by d x equal to zero, यानी कि x माइनस वन का क्यूब और x माइनस थ्री का स्क्वायर इक्वल टू जीरो, ठीक है भाई। तो यहाँ से x की दो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, x minus one equal to zero या x minus three equal to zero, इन दोनों में से कोई एक जीरो होगा तभी ये जो मल्टीप्लाई है वो जीरो होगा। तो यहाँ से x की वैल्यू आई वन और यहाँ से x की वैल्यू आई थ्री। अब हमको चेक करना है कि भाई ये x इक्वल टू वन पे minimum है या x इक्वल टू थ्री पे minimum या मैक्सिमम जो भी है। तो हमारे पास चेक करने के दो रास्ते हैं, एक तो डबल डिफ्रेंशिएशन और दूसरा तरीका क्या है, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट। एक है सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट, एक है फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट। यहाँ पे फ़िलहाल मैं फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट अप्लाई करने वाला हूँ। तो यहाँ मैं वन से छोटी कोई भी वैल्यू ले लेता हूँ, वन से थोड़ी सी छोटी। तो जैसे मैंने ले लिया ज़ीरो पॉइंट नाइन, कितना ले लिया भाई, ज़ीरो पॉइंट नाइन। और फिर मैं देखता हूँ कि ये जो d y by d x है यानी कि एफ डैश एक्स है, ये एफ डैश एक्स बोल दो चाहे इसको d y by d x बोल दो, एक ही बात है। एफ डैश एक्स का साइन कैसा आ रहा है, एफ डैश एक्स का साइन कैसा आ रहा है जब हम x की वैल्यू वन से छोटी लेते हैं यानी कि ज़ीरो पॉइंट नाइन के करीब लेते हैं तो। तो यहाँ देखो zero point nine minus one negative quantity आएगी, नेगेटिव आएगा या नहीं, ज़ीरो पॉइंट नाइन में से वन को माइनस करेंगे तो माइनस का आएगा ज़ीरो पॉइंट वन, उसकी पावर थ्री, तो मतलब नेगेटिव आने वाला है। नेगेटिव मल्टीप्लाई में है, यहाँ यहाँ तो स्क्वायर है तो ये तो हमेशा पॉजिटिव आने वाला है। तो अपना ओवरऑल आंसर कैसा आया, नेगेटिव। ऐसे ही हम एफ डैश एक्स की वैल्यू वन से थोड़ा सा बड़ा नंबर लेके देखते हैं, वन पॉइंट वन ले लिया है तो वन पॉइंट वन माइनस वन यानी ज़ीरो पॉइंट वन प्लस का आएगा, पावर थ्री है तो पॉजिटिव, और मल्टीप्लाई ये तो हमेशा ही पॉजिटिव आने वाला है क्योंकि पावर टू है। तो अपना आंसर, ओवरऑल आंसर कैसा आया, पॉजिटिव। कैसा आंसर आया भाई, पॉजिटिव। ठीक है, तो एफ डैश एक्स का साइन नेगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है, नहीं समझे, पहले नेगेटिव फिर पॉजिटिव, तो ये जो पॉइंट मिलेगा नीचे वो किसका मिलेगा हमको, मिनिमा का। नहीं समझे, देखो ध्यान से, पहले नेगेटिव, नेगेटिव का मतलब नीचे जा रहा है ग्राफ, फिर पॉजिटिव, तो ये पॉइंट कैसा मिला, मिनिमा का। तो हम बोल सकते हैं x is equal to one is the point of local minima. ठीक है, अच्छा x इक्वल टू थ्री की अगर हम बात करेंगे तो x इक्वल टू थ्री से छोटा नंबर लेंगे, फिर थ्री से बड़ा नंबर लेंगे, फिर एफ डैश एक्स का साइन देखेंगे तो वो तुम्हारा पॉजिटिव टू पॉजिटिव ही रहेगा। ठीक है, है ना, साइन चेंज नहीं होगा। तो वो पॉइंट क्या है, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। ठीक है, क्या है, point of inflection. X equal to three कैसा है, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। तो x इक्वल टू वन कैसा है, मिनिमा का पॉइंट है। और अपना ASSERTION यही बोल रहा है f x has minimum at x equal to one. F x का जो मिनिमम है वो कहाँ पे होगा, x इक्वल टू वन पे। तो इसका मतलब ASSERTION हमारा बिल्कुल सही है। बात करते हैं रीजन की, तो रीजन में दे रखा है कि डिफरेंशिएशन f x का, यानी कि एफ, एफ डैश एक्स छोटा आ रहा है जीरो से, किस इंटरवल में, ए से, कोई भी पॉइंट ए है उससे छोटे नंबर पर, उससे थोड़े से छोटे नंबर पर, और एफ डैश एक्स का साइन पॉजिटिव आ रहा है ए से थोड़े से बड़े नंबर पर, मतलब ये वाले केस दे रखे हैं हमको दोनों। Where h, h is a small positive quantity then f x has the minimum value at x equal to a. बिल्कुल सही बात बोल रहा है, बिल्कुल सही बात बोल रहा है भाई। ये क्या बोल रहा है कि कोई पॉइंट ए है, कोई पॉइंट ए है और उसके ग्राफ में ए से कोई छोटा नंबर लेते हैं तो f, f x, f dash x का साइन है वो नेगेटिव आ रहा है। कैसा आ रहा है, नेगेटिव, यानी कि ये लो नेगेटिव, और फिर कैसा आ रहा है साइन, नेगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है, तो पॉजिटिव हो रहा है, तो ये पॉइंट किसका हुआ भाई, मिनिमा का हुआ, और ये भी तो यही बोल रहा है मिनिमा का पॉइंट। अच्छा, तो इसका मतलब रीजन भी ट्रू है, ये तो वो बुक में है, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट की डेफिनेशन ही है ये, मान लो ये तो ठीक है भाई। जो एफ डैश एक्स का साइन नेगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है तो क्या बोलेंगे भाई, मिनिमा का पॉइंट है, सिंपल सी बात, ठीक है। अच्छा, तो ASSERTION और रीजन दोनों ट्रू हैं, लेकिन करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं, बिल्कुल सही है, बिल्कुल करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। ASSERTION में हमने इसी चीज़ का, रीजन का ही उपयोग किया है, किया है भाई, है ना। तो क्या बोलेंगे, ASSERTION और रीजन दोनों ट्रू है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, तो अपना ऑप्शन आ जाएगा option A, both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. Reason क्या है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ASSERTION की, ठीक है। So thanks for watching this video. इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर करें। Thank you very much.